Jean Paul Sartre twentieth century के एक फेमस एग्जिस्टेंशियल फिलोसोफर थे। Existentialism का मतलब जब खुद के एग्जिस्टेंस पर क्वेश्चंस आने लगते हैं, जैसे what is my purpose. Sartre thinking and philosophy को एक नए लेवल पर ले गए। आज का टॉपिक इसी बारे में है। Welcome to academy of knowledge. Video शुरू करने से पहले चैनल को subscribe and bell icon press करना ना भूलें। jean paul sartre 1905 में पेरिस में पैदा हुए थे। उनकी ज़िंदगी का ज़्यादातर समय उन्होंने पेरिस में ही बिताया। Sartre had a wandering eye. वो हैवी ग्लासेस पहनते थे। उनकी हाइट कम थी, इसलिए sartre खुद को फ्रीक्वेंटली अगली भी डिस्क्राइब करते थे। 1960s तक स्पेशली यूरोप एंड यूएसए में sartre अपनी philosophy के लिए एक हाउस होल्ड नेम बन गए, जिसे कहते हैं existentialism. राइट, ये वर्ड आपने ज़रूर सुना होगा। Existentialism की थ्योरी सबसे पहले sartre ने ही दी थी। उनके बाद काफ़ी फेमस एग्जिस्टेंशियल फिलोसोफर्स और आए। Existentialism कुछ की इंसाइट्स के अराउंड घूमता है। sartre के according I can't and I must words का यूज़ करने का कोई सेंस नहीं बनता, क्योंकि अल्टीमेटली इंसान ज़िंदगी में जो भी डिसीजंस लेता है उसके पास चॉइसेस हमेशा होती हैं। इसलिए जब आप एक सर्टेन वे में एक्ट करते हैं तब खुद के सिवा किसी और को ब्लेम नहीं कर सकते। आपको अपने एक्शंस की पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेनी चाहिए। sartre कहते हैं इंसान के पूरे एग्जिस्टेंस के दौरान उसे खुद मीनिंग क्रिएट करनी चाहिए। एग्जिस्टेंस का मतलब खुद से ही मीनिंग क्रिएट करना होता है। According to Sartre, existence precedes essence. Essence का मतलब होता है किसी चीज़ के होने की वजह, उस चीज़ की खासियत क्या है। एग्जाम्पल, एक नाइफ़ का एसेंस उसकी शार्पनेस होती है कि उसे कटिंग करने के लिए यूज़ किया जाता है। यही ध्यान में रखकर सारे मटेरियल्स डिज़ाइन किए जाते हैं कि उनका यूज़ किस लिए किया जाएगा। बट ह्यूमंस का एसेंस पहले से डिसाइड नहीं होता। There is no design for humans. इसलिए अकॉर्डिंग टू sartre, सोसाइटी या फैमिली के ज़रिए हमारे ऊपर लेबल्स एंड स्टेरियोटाइप्स लगाने से पहले हम सभी एक इंडिपेंडेंट इंडिविजुअल होते हैं। हमारा पर्पस एंड एसेंस वो नहीं होते जो दूसरे डिसाइड करते हैं, बल्कि जो हम अपने एक्शन से खुद क्रिएट करते हैं। इंसान पहले एग्जिस्ट करता है, फिर अपना एसेंस क्रिएट करता है। जैसे कोई इंसान सिंगर होता है या कोई डांसर, ये उनका एसेंस है जो उन्होंने क्रिएट किया। उनके पैदा होने से पहले किसी ने डिसाइड नहीं किया था कि कौन क्या करेगा, और अगर किया भी होगा तो कुछ गारंटीड नहीं होता। इन दी एंड इंसान अपने एक्शंस के थ्रू एसेंस क्रिएट करता है।
Existentialist गॉड में बिलीव नहीं करते थे। उनका मानना था लाइफ का कोई मीनिंग नहीं होता, इसलिए जो भी होता है वो बस होता है। मतलब ये दुनिया मीनिंगलेस होती है, इसलिए यहाँ जीने के लिए कोई गाइडलाइंस या मॉरल कोड नहीं होते। इंसान अपनी मीनिंग खुद क्रिएट करता है। Sartre कहते हैं जीने का बेस्ट तरीका है टू लिव ऑथेंटिकली। Sartre ये भी कहते हैं इंसान के पास चॉइसेस हमेशा होती हैं, जिन्हें बनाने के लिए वो हमेशा फ्री होता है। उनका मानना है इवन चॉइस मेक ना करना भी एक चॉइस है। I create myself through what I do, this makes me me, I am what I do. Sartre के अकॉर्डिंग ऐसे मोमेंट्स सभी फील करते हैं जब दुनिया जितना हम सोचते हैं उससे भी ज़्यादा अजीब लगती है, जब लॉजिक का कोई सेंस नहीं बनता और सब कुछ अब्सर्ड एंड डरावना सा लगता है। Sartre की फर्स्ट नॉवल nausea जो 1938 में पब्लिश हुई थी, ऐसे मोमेंट्स से भरी हुई है। ये एक 30 ईयर ओल्ड फ्रेंच राइटर के बारे में है जिसका नाम रक्वेंटीन होता है। बेसिकली रक्वेंटीन जहाँ भी जाता है उसे जो दिखता है वो सब एलियन सा लगने लगता है। हर ऑब्जेक्ट की मीनिंग समझ में नहीं आ पाती, कलर्स कोई सेंस नहीं बनाते, मतलब उसे सारे objects and everything pure existence में दिखने लगते हैं विदाउट एनी लेबल जो उन्हें बाद में दिए गए थे। जैसे अगर एप्पल है तो उसका नाम देने से पहले वो सिर्फ एग्जिस्ट करता था, बाद में उसे उसका नाम दिया गया। उसे सिर्फ फॉर्म्स दिखती हैं। He says things have broken free from their names, it seems ridiculous to call them seeds or say anything at all about them. I am in the midst of things which can't be given names. Everything is full, existence everywhere, dense and heavy and sweet. चीज़ों पर जो भी लेबल या नेम्स लगाए जाते हैं वो सेकेंडरी होते हैं। रियल में हर चीज़ पहले एग्जिस्ट करती है। रक्वेंटीन कुछ मोमेंट्स के लिए दूसरी दुनिया में चला जाता है जो नोजिया क्रिएट करता है। इस दुनिया को Sartre the absurdity of the world कहते हैं। ऐसे मोमेंट्स Sartre की philosophy का हार्ट हैं। सार्ट्रेरियन होने का मतलब है एग्जिस्टेंस को डिफरेंट नेम्स, वैल्यूज़, बिलीफ्स जो दिए गए हैं उनसे पहले उसके प्योर एग्जिस्टेंस से अवेयर होना, और वो आप खुद क्रिएट करते हो। बताई गई बातें, बिलीफ्स हमेशा सही नहीं होते, इसलिए खुद की चॉइसेस के थ्रू अपने एग्जिस्टेंस को मीनिंग देनी चाहिए। चीज़ें जैसी हैं उनका वैसा होना ज़रूरी नहीं, आप उन्हें बदल सकते हैं क्योंकि चॉइसेस हमेशा हैं।
जब इंसान अपना फ्रीडम फुली रियलाइज़ कर लेता है, उसे sartre फ्रेंच में एंग्वॉश या anguish ऑफ एग्जिस्टेंस कहते हैं। वो कहते हैं इस दुनिया में हर चीज़ पॉसिबल है, क्योंकि कोई भी चीज़ पहले से डिसाइडेड या उसका गॉड गिवन सेंस और पर्पस नहीं है। इंसान लाइफ की इस जर्नी में अपनी चॉइसेस से मीनिंग क्रिएट करता है और वो किसी भी मोमेंट रुकने या अपनी डायरेक्शन बदलने के लिए आज़ाद होता है। sartre bad faith के बारे में भी बात करते हैं। He says we shouldn't live in bad faith. इसका मतलब होता है जब कोई इंसान अपनी थॉट्स या ड्रीम्स को इग्नोर करके सोसाइटी के बनाए रूल्स एंड बिलीफ सिस्टम को फॉलो करता है विदाउट टेकिंग फ्रीडम प्रॉपरली। जब आप ये सोचते हैं कि चीज़ों को एक सर्टन वे में होना चाहिए और अपने लिए दूसरे ऑप्शंस बंद कर लेते हैं या उन्हें इग्नोर कर देते हैं। जब आप खुद को सोसाइटी के स्टैंडर्ड्स के अकॉर्डिंग ढालते रहते हैं, ये जानते हुए कि आप वो नहीं चाहते जो कर रहे हैं, आप कुछ और चाहते हैं। अपनी सोच को सोसाइटी के प्रेशर में डिनाई करके जब आप दूसरों के जैसा बनने की कोशिश करते हैं, that is called bad faith. Bad faith का फेमस डिस्क्रिप्शन sartre ने अपनी बुक being and nothingness में दिया है। जब sartre एक वेटर को नोटिस करते हैं जो अपने उस पर्टिकुलर रोल में इतना डूबा हुआ है कि वो ये भूल चुका है पहले एक फ्री ह्यूमन है। उसके मूवमेंट्स क्विक एंड फॉरवर्ड हैं, too precise and rapid like a robot. उसने खुद को कन्विंस कर लिया है कि इसेंशियली एंड नेसेसरीली वो पहले एक वेटर है, ना कि फ्री ह्यूमन बीइंग। sartre के अकॉर्डिंग सबसे इम्पॉर्टेंट फैक्टर जो इंसान को फ्री विल फॉलो करने से रोकता है वो है मनी। इसलिए हम में से मोस्टली लाइफ में काफ़ी ऑप्शंस इसी वजह से इग्नोर कर देते हैं, चाहे मूविंग अब्रॉड या न्यू करियर ट्राई करना या लीविंग अ पार्टनर, ये बोलकर कि अगर पैसों की प्रॉब्लम नहीं होती तो शायद कर चुके होते। मनी के सामने इस हेल्पलेसनेस ने sartre को पॉलिटिकल लेवल पर अनरेज किया। sartre कैपिटलिज्म को एक मशीन की तरह देखते थे जिसे ऐसी ज़रूरतें क्रिएट करने के लिए बनाया गया जो रियल में एग्जिस्ट नहीं करती, जो हमें घंटों काम करने और पर्टिकुलर प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज लेने के लिए मजबूर करती हैं। पर इन सभी में जो चीज़ें कॉमन हैं वो हैं डिनायल ऑफ फ्रीडम, कि आप फ्री हो अपनी चॉइसेस मेक करने के लिए। आपके पास चॉइसेस हमेशा होती हैं, लाइफ में जो चाहे वो चूज़ कर सकते हैं। sartre कहते हैं चीज़ों को वैसा होने की ज़रूरत नहीं है जैसी वो दिखती हैं, इसलिए sartre एग्जिस्टेंस की फ्लूइडिटी एक्सेप्ट करने और new institutions, habits, outlooks, ideas create करने के लिए एनकरेज करते हैं। लाइफ का पहले से कोई डिसाइडेड प्लान या लॉजिक नहीं होता, ना ही वो इनहेरेंटली मीनिंगफुल होती है।
हम अपना एसेंस एंड मीनिंग खुद क्रिएट करते हैं। इसलिए अगर आप कभी सोसाइटी के ट्रेडिशंस या स्टेटस क्वो के बर्डन से दबा हुआ फील करें तो याद रखना, आप फ्री हैं अपनी चॉइसेस मेक करने के लिए। Thanks for watching. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें एंड आगे फ्यूचर में ऐसे ही इन्फॉर्मेशनल वीडियोस के लिए चैनल को subscribe and bell icon press करना ना भूलें।